जैहिन दोस्तो बिहार होमगाड 2011 के अभ्यार्थियों के लिए एक महत्पूर नोटिस जारी हुआ है दोस्तो आप सभी को इस परकार की नोटिस के काफी इंतिजार रहता है क्योंकि दोस्तो जो अभ्यार्थी का मेरिट में नाम नहीं आता है या कुछ गड़बड़ी हो जात है इस परकार से वह अभ्यार्थी इंतिजार करते हैं कि क्या एक बार और हमें मोका मिल जाए तो अपना जो गलती है वह सुधारवा सकते हैं अपना उसमें आप करेक्शन करा सकते हैं तो दोस्तो आपको एक वीडियो में लेकर यह आया हूँ जो कि आप सभी के लिए यह ब बिल्कुल सही और सटिक दोस्तो कुछ दिन पहले आपको बेतिया जिला के आपको मेरिट आया था उसमें काफी अभ्यार्थी निरास थे उस मेरिट को लेकर उसके बाद आवेदन दिये थे उसके बाद दोस्तो दुबारा आपको दावा अपतिका डेट जारी किया गया है तो अभी तक इस notice को नहीं देखे हैं तो चलिए मैं official side पर चलता हूँ और आपको notice को बारे में बता रहा हूँ दोस्तो देखिए यह official side है और नीचे आईएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं गिरक्षा के सोच नमांकन है तु मेगा सुझी के यह दावा आपती के तिति आने के संबंद में तो दोस्तो इस पर simple सा क्लिक किजिएगा आपके सामने यह notice आ जाएगा simple सा इस पर क्लिक कर PDF डाउनलोड कर लेना है और यहाँ पर देख सकते हैं जो कि आपको दावा आपती का date यहाँ पर दिया गया है आप 9 October से 16 October तक दोस्तो आप कर जाले में दावा आपती नहीं मान होगा यहाँ पर विचार नहीं किया जाएगा क्योंको उसके बाद दोस्तो आप सभी का bond भरने का और सभी process का दोस्तो डेट आने वाला है उसी में जैसे ही यह दावा आपती दर्ज होगा उसके दो-चार दिन बाद दोस्तो वहाँ पर नीरा करण करके या आपको यह डेट भी आ जाएगा तो दोस्तो यहाँ पर देखिए लिखित यह लोग दावा आपती दर्ज कराये थे उसके बाद डेट यहाँ पर बढ़ा दिया गया है तो आप लोग अगर वितिया जिला से हैं तो आप जाकर कोई भी तूटी है कोई भी दिक्कत है तो दा